अस्सलाम वालेकुम। अगर आप लोग SEO की फील्ड में आना चाहते हैं या फिर आपका प्लान है कि स्किल को लर्न किया जाए, तो कुछ ऐसी बातें हैं कि जिनका आपको इनिशियल फेज़ में पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने इनको नहीं समझा तो मे बी पॉसिबल कि आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम फेस करनी पड़े। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप इन बातों को अच्छे से समझ लें। मैं अपने एक्सपीरियंस से, क्योंकि मैंने इस फील्ड में काफ़ी टाइम गुजार लिया है और काफ़ी डिफरेंट क्लाइंट के साथ मैंने SEO का वर्क किया है और वेबसाइट के लिए भी वर्क किया है, तो मुझे काफ़ी आइडिया है कि आपको क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकती हैं। और कि मैंने काफ़ी लोगों के क्वेश्चन भी देखे हैं बिगनर्स के, तो इसलिए मैंने ज़रूरी समझा कि इस पर एक वीडियो बनाई जाए। तो वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, इसको लाजमी से एंड तक वॉच कीजिएगा। मैं हूं मोहम्मद एहसान अली और वेलकम है आपका Ahsan Expertise चैनल पर। तो सबसे पहले हम बात ये करेंगे कि अगर आप लोग इस फील्ड में आ रहे हैं तो अपने आप से क्वेश्चंस करें कि आप क्यों आना चाहते हैं इस फील्ड में। यानी कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने किसी से इन्फ्लुएंस आप हो गए हैं, किसी की डॉलर्स देखकर, किसी की अर्निंग्स देखकर या किसी की सक्सेस को देख के आप इस फील्ड में आने का सोच रहे हैं। अगर ऐसा है तो एक बार रुक कर सही से तसल्ली से आप सोचें कि आप वाकई अब इस फील्ड में इंटरेस्टेड हैं। इनिशियल फेज़ में आपको अर्निंग्स तो होने वाली नहीं है। इस फील्ड में काफ़ी पैशंस चाहिए होता है। अगर पैशंस आपके पास है और आप वाकई इंटरेस्टेड हैं इस फील्ड में तो डेफिनेटली आपको इस फील्ड में आना चाहिए। और अपने आप से आपने ये क्वेश्चन भी कर रहे हैं कि आपको इस फील्ड में किस तरह से अर्निंग करनी है, यानी कि आपने क्या क्लाइंट्स को सर्विस प्रोवाइड करनी है या फिर आपने किसी और मेथड से यानी अपनी वेबसाइट बना के अर्निंग करनी है। देखिए, वेब SEO की स्किल को सीख कर अर्निंग के काफ़ी डिफरेंट मेथड्स होते हैं जो कि आपको कुछ लोग कुछ लोगों को जानते होंगे, कुछ लोगों को नहीं पता। और भी काफ़ी इसके अलावा डिफरेंट मेथड्स होते हैं जो कि आप अपनी स्किल SEO के ज़रिए उससे अर्निंग कर सकते हैं, वो भी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ पॉइंट्स पर बिगिनर्स के लिए। क्वेश्चंस करने की बात इसलिए की है क्योंकि अगर आप लोग SEO को इसलिए सीखेंगे कि आप क्लाइंट को सर्विस प्रोवाइड करें तो आपको किसी और वे में स्किल को लर्न करना होगा। किसी और वे से मेरा मकसद ये है कि आपको साथ साथ फिर ये भी देखना पड़ेगा कि आपको रिपोर्टिंग करनी है। यानी रिपोर्टिंग जब क्लाइंट को सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं तो उनको रिपोर्टिंग वीकली या मंथली रिपोर्टिंग आपको देनी होती है, वो किस तरह से होगी, आपको एक्सेल की नॉलेज भी होनी चाहिए। और क्लाइंट क्वेश्चन किस तरह से करते हैं या फिर आपने उसको कन्वर्ट किस तरह से करना है, क्या क्वेश्चन आपसे क्लाइंट करेगा, या कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको क्लाइंट से करने होते हैं लाजमी। तो ये सब चीज़ें भी आपको साथ साथ सीखनी होंगी आपको। लेकिन ये सब आप तब करेंगे जब आपको पहले से ये क्लियर होगा अपने माइंड में कि आपको ये स्किल यानी फ्रीलांसिंग के लिए सीखनी है या फिर किसी और मकसद से सीखनी है। क्योंकि अब मैं आपको यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करता हूँ कि जब मैं इस फील्ड में आया था तो मेरा पर्पज़ ये नहीं था कि मैं अपने क्लाइंट यानी मैं क्लाइंट को सर्विसेज प्रोवाइड करना मेरा मकसद नहीं था। मैंने ये स्किल इसलिए सीखी थी कि मुझे प्रॉब्लम हो रही थी, मेरा एक बिजनेस है ऑप्टिकल का, उस वक्त मेरा बिजनेस ऑफलाइन था, तो मुझे प्रॉब्लम थी, मुझे उसको मुझे ऑनलाइन लाना पड़ा, तो मुझे प्रॉब्लम थी कि मैं इसको मार्केट किस तरह से करूँ। तो इसलिए मैंने इसको SEO को सीखना स्टार्ट किया। थ्योरीज मैंने वीडियोस वगैरह कुछ देखी और डिफरेंट ब्लॉग्स को रीड किया। देन मैंने क्या किया, फिर मैंने उस सबको इम्प्लीमेंट करने के लिए अपना मैंने वेबसाइट बनाई अपने बिजनेस की। देन तो मैंने वर्किंग स्टार्ट की, तो मुझे उस वर्किंग के साथ साथ काफ़ी कुछ डिफरेंट चीज़ें और नई चीज़ें पता चली। अब नॉर्मली ऐसा होता है कि ऐसा नहीं है SEO की फील्ड में कि आपने सिर्फ वीडियोज़ देख ली फिर आप समझ रहे हो कि नहीं बस मैं वीडियोज़ देख के एक्सपर्ट बन जाऊँगा, तो इसमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। हर वेबसाइट की SEO डिफरेंट वे से होती है।
यानी आपको कुछ जनरल बातें अगर वीडियोस में बताई गई हैं, जैसे आपने सुना होगा H one tag, title tag, ये सब चीज़ें बताई गई हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप हर चीज़ जो है सेम टू सेम video वाली फॉलो करके अपनी वेबसाइट को ग्रो कर लो, ऐसा नहीं होता। आपको स्ट्रेटजीज बनानी पड़ती हैं according to the niche, according to the topic. तो वो आप तभी कर सकोगे जब आप लोग प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस करेंगे। तो तो इसलिए ज़रूरी है कि जब भी आप SEO की फील्ड में यानी आप सीख रहे हैं तो थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल लाजमी करें। फ्री ब्लॉग्स बन जाते हैं ईजिली, आपको कोई इन्वेस्टमेंट स्टार्ट में नहीं लगेगी, आप उस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। और फिर सेकंड बात ये कि इसमें ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ बैकलिंक्स को सीख लिया, यानी कि ऐसा होता है ना कि SEO की, मैंने अक्सर ऐसा देखा है कि कुछ लोग जो है ना वो अपने आप को एक्सपर्ट ज़ाहिर करते हैं और वो क्या करते हैं, सिर्फ ऑफ पेज SEO करेंगे। यानी ऐसा है कि सिर्फ वो प्रोफाइल बैकलिंक्स बना रहे हैं, कमेंटिंग वगैरह कर करके वो समझते हैं कि बस हम जो है एक्सपर्ट हैं। तो भाई सिर्फ SEO का नाम बैकलिंक्स नहीं है। चलिए मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल भी देता हूँ कि लेट सपोज आपने किसी क्लाइंट के साथ वर्क करना है कि आप उसके लिए ऑफ पेज SEO का वर्क कर रहे हैं, फिर आपने क्या किया कि आपने सिर्फ उससे ऑफ पेज का वर्क ले लिया है और आपने उसको गारंटी दे दी कि हाँ मैं ये काम करूँगा तो आपकी रैंकिंग्स आ जाएंगी, आपकी वेबसाइट जो है रैंक हो जाएगी। तो अब लेट सपोज ये उसकी जो वेबसाइट है उसमें कंटेंट ही नहीं है, या फिर उसकी वेबसाइट में स्ट्रक्चर में काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत डिफरेंट डिफरेंट इशूज़ हैं, और वो सब आपने छोड़ दिए, कोई आपने कोई उससे कोई सवाल नहीं किया, कोई आपने उससे गोल्स कुछ नहीं पूछा, बस आपने उसकी वेबसाइट देखी और इनिशियली जाके आपने जो है ना बस बैकलिंक स्टार्ट कर दी करना। तो इससे ना आप कभी एक्सपर्ट कभी बन सकते हैं और ना ही इस, इस तरह से करने से आप कभी SEO सीख सकेंगे और ना ही उस क्लाइंट को बेनिफिट मिलने वाले। इससे क्या है कि आपका ही नाम ख़राब होगा। एक चीज़ ये है कि आपको पूरा ही इंडस्ट्री को अच्छे से डीप में समझना होगा। अब हम इस, इस video में ये बात नहीं कर रहे कि SEO करने किस तरह से, तो इस video में हम ये बात नहीं कर रहे कि SEO की यानी कोर्स क्या है, आपको किस तरह से लर्निंग स्किल को किस तरह से लर्न करना है, वो हम इस video में बात नहीं कर रहे। वो हम किसी और video में इंशाल्लाह जब हम स्पेसिफाइड होकर बात करेंगे तो उसमें आप अच्छे से समझ सकेंगे। लेकिन इस video में हम जो मैं बात कर रहा हूँ जनरलाइज पॉइंट्स की बात कर रहा हूँ जो बिगनर्स के माइंड में होते हैं, जो कि और जो कुछ कन्फ्यूजन जो कि आजकल काफ़ी फैली हैं यहाँ पर, उन पर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। तो ये SEO की फील्ड इस तरह से नहीं है कि आपने जस्ट जैसे एक आपने जनरलाइज एक video देख ली है और जैसे कोई पैटर्न बताया गया, कोई मेथड बताया गया, आपने उसको सेम टू सेम उसको देखकर एग्जैक्ट कॉपी कर लिया, फिर आप समझ जाओ कि नहीं, ये आप समझो कि मैंने जो है वेबसाइट को रैंक कर लूँगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। फिर प्रैक्टिकली वर्क किया तो मैंने काफ़ी ऐसी चीज़ें देखी कि फॉर एग्जांपल मैं एक मेथड को अप्लाई कर रहा हूँ किसी वेबसाइट के लिए तो वो उस पर वर्क कर गया और रैंकिंग्स वगैरह आ गई, लेकिन वही मेथड मैं किसी और वेबसाइट पर अगर अप्लाई करूँ तो वो फिर चीज़ें बाद औक़ात नहीं आती। तो आपको उसके हिसाब से ही रिसर्च करके, इसलिए मैंने कहा कि आपको रिसर्च करनी होगी यहाँ पे अच्छे तरीके से, स्किल आपकी पॉलिश है, स्किल में आप एक्सपर्ट बनेंगे, वो आप प्रैक्टिकल करके ही बनेंगे। और मैं यहाँ पे बहुत यहाँ पे एक बात करूँगा कि मैंने अक्सर देखा है कि कुछ लोग अभी जस्ट वो उन्होंने स्किल सीखना स्टार्ट की होती है, वो किसी तरीके से कैंपेन चला के या किसी को मैसेज करके कोई क्लाइंट पकड़ लेते हैं। क्लाइंट पकड़ने के बाद फिर वो आके मुझसे क्वेश्चन करते हैं, मुझसे मुझे बोलते हैं कि हमने सर हमने जो है ना क्लाइंट्स तो जो है ना वो हमें मिल गया है, तो अब हम SEO किस तरह से करें। तो भाई ये बहुत ही गलत मेथड है। इस लोग मैंने देखा है कि अभी वो उन्होंने SEO सीखना बिल्कुल स्टार्ट की है और वो आके ये कहना शुरू कर देते हैं कि भाई हमें क्लाइंट नहीं मिल रहे या हमें जो है हमें क्लाइंट कहाँ से कैसे मिलेंगे या हम किस तरह से वर्क करें। तो डेस्परेट अगर आप इस तरह से होंगे इनिशियल फेज में अर्निंग के लिए तो फिर आपको बेनिफिट नहीं मिल जाएगा। इस तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। इससे बेहतर है कि आप इस स्किल को सीखें ही नहीं। तो आपको अगर इस फील्ड में कामयाब होना है तो आप जब अपनी स्किल को पॉलिश कर लेंगे अच्छे तरीके से, हर चीज़ समझ जाएंगे, तो फिर डेफिनेटली आपको क्लाइंट्स खुद चल के आपको मिलेंगे, काम फिर आपकी मार्केटिंग करेगा। तो इसलिए आप देखें, आप SEO की फील्ड के अंदर हैं और आप ये ये शिकायत करें कि मुझे क्लाइंट नहीं मिल रहे, क्योंकि आपका तो काम ही है, आपका तो काम ही यही है कि आपने किसी और क्लाइंट यानी किसी भी किसी और के बिजनेस को ग्रो करना है अपनी स्किल के ज़रिए। जब तो जब आप अपनी स्किल से अपने ही बिजनेस को ग्रो नहीं कर पा रहे हैं तो किसी और के लिए आप काम किस तरह से करेंगे। तो ज़रूरी है कि अपने ऊपर आप टाइम लगाएं, अच्छे तरीके से आप लर्निंग में फोकस करें, तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। और जैसे मैंने कहा कि इस फील्ड में अर्निंग करने के काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स होते हैं, वो हम वीडियो में इंशाल्लाह बात करेंगे। सिर्फ ये क्लाइंट को सर्विस प्रोवाइड करना ही मेथड नहीं होता, और भी काफ़ी मेथड्स हैं। मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में उन पर बात करने की भी कोशिश करूँगा। तो मुझे उम्मीद है ये आपको कुछ जो पॉइंट्स मेरे जहन में आए आपको अच्छे लगे होंगे, यानी जो बिगनर्स हैं उनको काफ़ी कुछ कॉन्सेप्ट उनके क्लियर भी हुए होंगे। तो आपके अगर कुछ क्वेश्चन वगैरह हैं तो यकीनन आप कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए और जो स्किल को सीखना चाह रहे हैं, जो बिल्कुल बिगनर्स हैं, तो आप उनसे लाजमी शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफिज़।